हेलो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में कक्षा नौ गणित है मनोहर है, जिसमें अध्याय बारह का ये है त्रिभुज Triangle क्वेश्चन नंबर फोर इस वीडियो में हम देखेंगे। क्या दिया है कि यल और यम दो समांतर रेखाएँ हैं, एक रेखा यल है, दूसरी रेखा यम है, और ये कह रहे हैं दोनों समांतर रेखाएँ हैं। और आगे अब क्या दे रहा है कि पी और क्यू का एक अन्य युग्म प्रतिच्छेद करता है, जिसमें एक रेखा पी और एक रेखा क्यू, ये भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं इस यल और यम को। देखिए आकृति इतना, हमें त्रिभुज ए बी सी, ए और B C, A B C का मतलब इस नीचे वाले त्रिभुज को, और दूसरा नंबर हमारा त्रिभुज दिया है सी डी ए, तो हम आ जाएंगे सी डी ए, इस त्रिभुज को हमें दिखाना है कि सर्वांगसम है। अगर हम बात करेंगे यहाँ इस भुजा को ले लेंगे जो दोनों में कॉमन है, इस और इस दोनों त्रिभुज में। अब अगला नंबर है कि ये और ये समांतर रेखाएं हैं, उसमें तिर्यक रेखा काटेगी तो ये वाला जो कोण होगा इस कोण के बराबर होगा। अगला नंबर हमारा कह रहा है कि इसको प्रतिच्छेद कर रही है, तो यहाँ पर आ जाएंगे तो एक कोणों का युग्म हमें बराबर मिल चुका है। दूसरा आ जाएंगे कि समांतर रेखाएं जिन्हें समांतर रेखा पी और क्यू, माने ये पी और क्यू भी समांतर है, इसमें अगर ये तिर्यक रेखा काटेगी तो इसका मतलब ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर हो जाएगा। तो एक भुजा के दोनों ओर के कोण दूसरे भुजा के दोनों ओर के कोण के बराबर हो गए, इसका मतलब दोनों त्रिभुज हमारे सर्वांग सम हो जाएंगे। अब इसी को हम लिखेंगे तो यहाँ लिखेंगे हल। हल में हमें क्या मिलेगा, हम ले लेंगे एक त्रिभुज हमारा A B C, A B C तथा दूसरा हमारा त्रिभुज बन जाएगा C D A, C D A. इसमें आ जाएंगे तो ए सी बराबर ए सी, चूँकि दोनों में ये कॉमन है, ए सी बराबर ए सी समीकरण नंबर एक बन जाएगा। दूसरा नंबर हम आ जाएंगे, चूँकि ए और ये समांतर है, इसमें तिर्यक रेखा है तो इसलिए ये कोण इस कोण के बराबर होगा। तो आगे लिखेंगे कि चूँकि, चूँकि हमें मिला पी समांतर या यल समांतर यम पहले ले लेते हैं, यल समांतर यम तथा हमारा मिला है ए सी, ए सी तिर्यक रेखा है, तिर्यक रेखा है, इसलिए ये जो कोण बनेगा ये और ये समांतर हो गया, इसका मतलब ये वाला कोण इस कोण के बराबर होगा। कोण बी सी ए, कोण बी सी ए बराबर हो जाएगा कोण हमारा D A C, D A C, इसको हम दो बना लेंगे। इसी प्रकार, इसी प्रकार अब दूसरा युग्म हमारा समांतर है, पी समांतर क्यू है, पी समांतर क्यू तथा ए सी तिर्यक रेखा है, तिर्यक रेखा है, चूँकि हम जानते हैं दो समांतर रेखाओं में कोई तिर्यक रेखा काटती है तो इसको एकांतर कोण कहते हैं और ये दोनों आपस में बराबर होते हैं। इसी प्रकार से हमारा ये और ये समांतर है, इसमें तिर्यक रेखा काट रही है तो ये कोण इस कोण के बराबर होगा, अर्थात ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा। तो कोण बी ए सी बराबर कोण डी सी ए, कोण बी ए सी बराबर कोण डी सी ए, ये हमारा मिला कहाँ से, यानी एकांतर कोण से, एकांतर कोण से। तो ये हमारा बन जाएगा तीन, एक दो तीन, चूँकि यहाँ भुजा है और यहाँ कोण दोनों तरफ के बराबर हो गए, तो समीकरण एक दो व तीन से हमें क्या मिला, एंगल साइड एंगल सर्वांग समता, सर्वांग समता। जब ये सर्वांग सम हो गए तो इसका मतलब बन गया त्रिभुज हमारा ए बी सी सर्वांग सम हो गया, ए बी सी ये हमारा सर्वांग सम बन गया त्रिभुज सी सी ए डी के, और यही हमें सिद्ध करना था त्रिभुज सी ए डी के। तो आगे लिख देंगे यही सिद्ध करना था, सिद्ध करना था।
तो थैंक्स फॉर वॉचिंग. इस तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को लाइक करें।